ये उसी ने mazar बनाई है।
ये कितने साल पहले बनी है?
ये अभी दो साल पहले की mazar है, दो ढाई साल के आसपास की mazar है। और अब वो धीरे धीरे क्या कर रहे हैं कि कहीं दिल्ली से बुला लेते हैं तो रिश्तेदारों को अपना यहीं बसा लेते हैं, कहीं वो आ रहे हैं Kanpur से, कहीं वो आ रहे हैं उन्नाव से, वहाँ से और सब बसा के पूरा यहाँ ब्यौरा करे ले रहे हैं। तो वो लोग का प्लान ये है कि यहाँ मस्जिद बनना चाहिए। यहाँ कोई गड़ा नहीं है और ना यहाँ कोई है। चाहे उसको पुलिस को बुला लो और चाहे जिसको बुला के इसको खुदवा के देख लीजिए, इसके नीचे किसी की हड्डी नहीं है।
यहाँ कोई गाड़ा नहीं है यहाँ कुछ नहीं है।
हम हम लोग पुताई करते हैं, जैसे सफ़ेद कर दिया तो ये लोग इतराज कर देते हैं, तो ये अपना हरा पोत देते हैं। हम गोबर के लिपाई करते हैं, सफाई करते हैं, तो ये खोद डालते हैं।
सर इन लोगों ने बना दी हमारी ना जानकारी में। अब सवाल चूँकि है लड़ाई भिड़ाई से कोई तो मामला हल नहीं होगा, कानूनी पेंच है, तो सर अगर कानूनी पेंच सुलझ जाए तो ज़्यादा अच्छा सौहार्द बना रहेगा।
ये सरकार तक खबर जाए, सरकार इसके बारे में कुछ सोचे, और अन्यथा हम लोग अगर सोचेंगे तो फिर यहाँ बवाल होगा लंबा।
वो लोग दिमाग लगाते हैं, दिमाग इस तरह लगाते हैं। वो लोग जान जाते हैं कि इस जगह पे ऐसा है कि अपना फैलावा फैलाते रहो, जिससे आगे चल के अपना कब्जा हो जाएगा। यहाँ क्या दसियों जगह है, हम शेरपुर तरौंदा में बताएं, शेरपुर में बताएं, हर जगह की मुसलमान क्या करता है, तुम रोड किनारे गुमटी रखने का अधिकार नहीं है, रोड किनारे देख लीजिए टट्टर लगा कर दुकान चलवा रहे हो, गांव समाज की जगह है, वहाँ पे तुम घेर के जानवर बांध रहे हो, क्यों ऐसा कर रहे हो?
भाईचारे का भूत कुछ उतरा है कि अभी भी है?
भाईचारे का तो भूत मतलब उतर गया, अब कोई दिक्कत नहीं इसमें।
नमस्कार, स्वागत है आपका Do Politics में। मेरा नाम है संजय। अयोध्या, मथुरा और काशी की लड़ाई हिंदू समाज लंबे समय से लड़ता आ रहा है। अयोध्या को लेकर ही हम ये मान सकते हैं कि हमने वो लड़ाई जीत ली है, लेकिन मथुरा और काशी की लड़ाई अभी भी जारी है। हो सकता है हिंदुओं की आने वाली कुछ पीढ़ियां ये लड़ाई जीत भी जाएं। ये तीनों स्थान हिंदुओं के बड़े धार्मिक स्थान थे, चर्चित मामले थे। उसके बाद भी फैसला आने में कई पीढ़ियां गुजर गईं। ऐसा ही एक ताज़ा मामला एटा से है। Uttar Pradesh के एटा जनपद के जलेसर में एक प्रसिद्ध दरगाह है, chote miyan bade miyan dargah. वहाँ के स्थानीय हिंदुओं का लंबे समय से ये दावा रहा है कि यह दरगाह यहाँ पर स्थित प्राचीन शनिदेव मंदिर का अतिक्रमण करके बनाई गई है। हालांकि उनके दावे को इस्लामोफोबिया कहकर खारिज किया जाता रहा। पिछले दिनों हुए एक विवाद के बाद दरगाह परिसर में अस्थायी पुलिस चौकी का निर्माण कार्य चल रहा है, जिसके लिए नींव की खुदाई की जा रही थी। कल यानी शनिवार को नींव की खुदाई में भगवान शनिदेव और भगवान हनुमान की मूर्तियां मिली। मूर्तियों को वहीं पर एक विश्राम गृह में रख दिया गया है। अब वहाँ के स्थानीय निवासियों और स्थानीय विधायक ने ये जिद पकड़ ली है कि मूर्तियों की स्थापना इसी दरगाह परिसर में की जाएगी, क्योंकि ये उनकी देवभूमि है।
जाहिर सी बात है विवाद बढ़ेगा, मामला कोर्ट जाएगा और हिंदुओं की कई पीढ़ियां अपनी ही देवभूमि को कब्र में गड़े हुए बड़े मियाँ से वापस लेने में गुजर जाएंगी। सवाल ये है कि जब बड़े मियाँ छोटे मियाँ होते हैं, जब इनका जन्म हो रहा होता है तब हम कहाँ होते हैं? ऐसा ही एक मामला छोटे मियाँ की तलाश हमको Kanpur जनपद के अकबरपुर रनिया क्षेत्र में ले आई है। रनिया इंडस्ट्रियल एरिया से यह जगह लगभग एक किलोमीटर अंदर है। गांव का नाम है फतेहपुर रोशनाई। मेरे पीछे आप देख सकते हैं ये एक बहुत ही प्राचीन मंदिर है। गांव के लोग इसे ग्राम देवता मौजे बाबा का मंदिर कहते हैं। कहते हैं कि ये एक दिन अचानक आंधी तूफान या किसी प्राकृतिक आपदा के चलते ध्वस्त हो गया। आर्थिक समस्या कहें या लापरवाही या आस्था में आती कमी, लोगों ने इस मंदिर निर्माण की ओर ध्यान नहीं दिया। हालांकि अभी भी लोगों की आस्था मौजे बाबा में है। किसान गांव के जब भी फसल काटते हैं तो पहला अन्न का एक अंजुल मुट्ठी और एक दिया मौजे बाबा को समर्पित करते हैं। ये मंदिर में आले बने हुए हैं रखने के लिए दिया। ये बीच में देवस्थान है। यहाँ पर मौजे बाबा की कभी मूर्ति हुआ करती थी जो अब ध्वस्त हो गई है या गायब हो गई या जो भी कहें। ये मंदिर का पूरा हिस्सा टूट गया है। ये शायद गारे से ही बनाया गया था, बहुत प्राचीन है, ईंटें और गारे से। तो ये मंदिर अपनी दुर्दशा के चलते चारों तरफ से झाड़ियों से, धूल मिट्टी से घिर गया था। तो गांव के लोगों ने एक दिन विचार किया कि इस मंदिर की साफ़ सफाई की जाए। गांव में चूँकि मुसलमान भी रहते हैं, उनके अंदर भी भाईचारे का भाव जागा और कुछ हिंदू और कुछ मुस्लिम युवाओं ने मिलकर इस मंदिर के आसपास जो झाड़ियाँ थीं उनको साफ़ किया। इसके बाद मंदिर की बची हुई एक दीवार को सफ़ेद चूने से पोत दिया गया। क्योंकि सफाई अभियान में हिंदू और मुसलमान दोनों ही नवयुवकों ने बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया था, तो सौहार्द के प्रतीक के रूप में एक तरफ सात सौ छियासी और एक तरफ ओम लिख दिया गया। फिर मुसलमानों की आस्था भी मौजे बाबा में जागी, मुसलमान भी मौजे बाबा को दिया अर्पित करने आने लगे। फिर एक दिन रातों रात चमत्कार हुआ। मौजे बाबा के इस देवभूमि परिसर में मौजे खां पैदा हो गए। सामने आप देख सकते हैं mazar बनी हुई है। मौजे खां इस mazar के अंदर दफन है। ये कब मौजे खां कब पैदा हुए किसी को नहीं पता। जो हिंदुओं के ग्राम देवता हैं मौजे बाबा, उनका इस्लामीकरण कर दिया गया। वो इस्लामिक झंडा लगा हुआ है जो इस बात का प्रतीक है कि यह ज़मीन मुसलमानों की होने वाली है।
फिलहाल दोपहर का समय है, खेती में कटाई तो चल रही है गेहूं की, पर ग्रामीण दिख नहीं रहे हैं। तो हम गांव के भीतर जाएंगे और इस मंदिर से जुड़ी कहानियां और मौजे बाबा कब पैदा हुए इसके बारे में जानकारी लेंगे। चूँकि ये अभी छोटे मियाँ ही हैं, लेकिन आने वाले कुछ सालों में ये बड़े मियाँ बनने की ओर अग्रसर हैं। नाम क्या है आपका?
राम नरेश।
रामनगर। तो ये जो सामने मज़ार बनी हुई है,
ये मजार नहीं है सर, ये तो ग्राम सभा के मौजे बाबा हैं हमारे, बहुत बुजुर्ग पुराने, ताकि हम लोग पैदा न होंगे, हमारे बाप के भी आगे ज़माने के ये मौजे बाबा हैं हमारे ग्राम सभा के, लोधीपुर के मौजे बाबा के नाम से ये प्रसिद्ध रहे हैं और वही अभी हम लोगों के हिंदू धर्म में हैं।
हाँ, अच्छा, लेकिन वो सामने मंदिर परिसर में तो मज़ार बनी हुई है।
वो मजार मंदिर परिसर में जो अभी ये तीन साल से मियाँ लोगों ने अपना आते जाते रहे, पूजन करते रहे, तो भाई कोई इतराज़ तो कर नहीं सकता, देवस्थान है।
हम्म हम्म
तो ये हुआ कि चलो भाई अब ये भी लोग अपना अगरबत्ती बतासे करते रहें, तो कोई किसी ने इतराज़ नहीं की।
हम्म
लेकिन अब जब वो मज़ार बना दी और चद्दर डाल दिया, फूल माला अगरबत्ती करने लगे, ज़्यादा तादाद से लाइन लगाने लगे, तब हम लोग उसका ध्यान देने की कोशिश की, तो अब उस पर उन लोगों का ज़्यादा दबाव बन रहा है।
हम्म हम्म हम्म
ये मंदिर हमारे बाबा परदादा के ज़माने से हम लोग पूछ रहे थे अपने बाबा से कि ये मंदिर कब बना, तो बाबा लोग मेरे यही बोलते हैं हमको मालूम नहीं ये मंदिर कब बना, लेकिन ये हमेशा से हम ही लोग यहाँ गल्ला काटते हैं।
हम्म हम्म
ये मेरे खेत हैं सामने, ये पूरे खेत हैं।
हम्म
हम लोग आते हैं तो अपना खेत की रास काट के यही मौजे बाबा में चढ़ाते हैं।
हम्म
और हम लोग इसको कम से कम नहीं तो 20-22 साल से बराबर मौजे बाबा के नाम से पूज रहे थे।
हम्म
अभी दो साल पहले आके ये मुसलमान एक जल गया था बिजली के करंट से, तो उसने मन्नत मांगी आके यहाँ पे कि मैं ठीक हो जाऊँगा तो यहाँ मंदिर बनवा दूंगा।
हम्म
मुसल हाँ, मुसलमान होके उसने बोला कि मैं मंदिर बनवा दूंगा, लेकिन जब वो ठीक हो गया तो उसने साले ने मस्जिद बनवा दी यहाँ।
मंदिर बनवा दूंगा।
ये देख लीजिए, ये मज़ार बनी उसकी, ये उसी ने मज़ार बनाई है।
हम्म ये कितने साल पहले बनी है?
ये अभी दो साल पहले की मज़ार है, दो ढाई साल के आसपास की मज़ार है।
हम्म
और अब वो धीरे धीरे क्या कर रहे हैं कि कहीं दिल्ली से बुला लेते हैं तो रिश्तेदारों को अपना यहीं बसा लेते हैं, कहीं वो आ रहे हैं Kanpur से, कहीं वो आ रहे हैं उन्नाव से, वहाँ से और सब बसा के पूरा यहाँ ब्यौरा करे ले रहे हैं। तो वो लोग का प्लान ये है कि यहाँ मस्जिद बनना चाहिए। और हम लोगों ने इसको सफ़ेद पूरा पोता था, ओम भी लिखा था, घंटा भी चढ़ा था यहाँ एक किलो का, एक किलो का यहाँ बरगद में भी घंटा टंगा था।
हम्म
ये बहुत पुराना बरगद है, देख लीजिए आप लोग हैं।
हम्म
और ये बिल्कुल छोटा बरगद था तब हम लोगों ने घंटा टांगा था, अब तो बहुत विशाल हो जाए। तो उन लोगों ने क्या किया, घंटा अंटा सब हटा दिया यहाँ से और इसको हरा पोत दिया। और सब आते हैं और यहाँ पे रोज़ हर बृहस्पतिवार को यहाँ वो करते हैं अजान अजान सब पढ़ते हैं आके।
नहीं कोई ज़मीन घेर रहे हैं।
और जब हम लोग आते हैं तो हम लोगों को ये बस यही कहते हैं वो मेरी जगह है, वो हम ही रहेंगे यहाँ और तुम लोग हिंदू नहीं आ सकते हैं। का मैटर क्या है, ये मेरे सामने बनी थी मज़ार, ये जो मज़ार बनी मेरे सामने बनी थी, इस जगह पे एक पत्थर पड़ा था, यही इसकी चारों तरफ की बाउंड्री थी, तो बाउंड्री गिरी थी, इसकी चारों तरफ की बाउंड्री थी, बाउंड्री गिरी थी, तो ये बाउंड्री जब गिरी थी तो वो बाउंड्री गिरी तो उसकी दीवार ऐसी हो गई टेपर।
हम्म। हाँ, इसे पत्थर पड़ा था। हम्म। सामने देख के। हम्म।
वो टेपर दीवार में इन लोगों ने क्या किया कि पूरी ईंटें लगा के मज़ार टाइप का बना दिया।
हम्म।
यहाँ कोई गड़ा नहीं है और ना यहाँ कोई है, चाहे उसको पुलिस को बुला लो और चाहे जिसको बुला के इसको खुदवा के देख लीजिए, इसके नीचे किसी की हड्डी नहीं है।
यहाँ कोई गाड़ा नहीं है यार, कुछ नहीं है।
मुझे सोलह साल हो गए यहाँ रहते रहते, मैं यही देख रहा हूँ, जब यहाँ कुछ नहीं था मेरे देखते हुए इन लोगों ने ये कलाकारी की है, गांव वालों ने, मुसलमानों ने। बाकी जो है हिंदू स्थान है, वो हिंदू स्थान रहेगा, इसके बाद में कहीं कुछ नहीं होगा। अब ठीक है, मान लो नहीं कोई ध्यान दे रहा, अब तो मूर्ति ओम लिखा है तुमने मिटाल दिया, सात सौ छियासी लिख रहे हो, क्यों लिख रहे हो? तभी सब ये जनता भड़की, बताया गया तो हमने कहा भाई इसमें तो ऑब्जेक्शन करने की बात है।
मजार हटाने की बात नहीं की आपने उनसे, क्योंकि देवस्थान में कब्र का क्या काम?
अभी अभी कोई उनसे बात ही नहीं किया है। वो तो बनवा दिए, बोले जब कहा गया तो वो बोले कि हमने मानी थी और हम अपाहिज हो गए, लंगड़े हो गए, पैर भी नहीं है हमारे, तो थोड़ा हमने बाबा के लिए अपना माना था तो किया है कि हम बनवाएंगे।
हम्म। बाबा के लिए क्या माना था कि बाबा का धर्म परिवर्तन कर देंगे।
तो यही तो समझ में नहीं आ रहा है कि वो क्या बदलना चाहते हैं।
वो लोग आते हैं, रात में पूजा करते हैं और साले उखाड़ के फेंक देते हैं हमारा झंडा।
हम्म। तो आप लोग, आप लोग नहीं उखाड़ पा रहे उनका?
तो क्या करें, इनको उखाड़ के फेंक दें?
<laughs>
नहीं फेंक देंगे वो भी हम फेंक सकते हैं, लेकिन हम लोग ये चाहते हैं क्यों लड़ाई हो, लेकिन ये लोग मान नहीं रहे हैं। हम ये कह रहे हैं कि media द्वारा ये सरकार तक खबर जाए, सरकार इसके बारे में कुछ सोचे, और अन्यथा हम लोग अगर सोचेंगे तो फिर यहाँ बवाल होगा लंबा।
ज़बरदस्ती काम हो। क्योंकि हमारी ज़मीन पड़ी है।
ऐसा है कि यहाँ मुसलमान को ऐसा सिस्टम है कि कुछ अखिलेश यादव का भी इधर थोड़ा सपोर्ट चल जाता है, और इधर ये सब थोड़े नेता नगरी है ना, और थोड़ा उन लोगों का सपोर्ट कर लेते हैं, इसलिए हाँ, तो इसलिए थोड़ा हम लोग भी दब जाते हैं कि चलो हटाओ।
मुसलमानों का।
हम लोग वहाँ अपना खेत काटते हैं, तब गल्ला निकाल के उसको प्रसाद चढ़ाते हैं मोजे बाबा को।
मौजे बाबा को।
और जो है हमारे बच्चे और सब लोग उसकी साफ सफाई रखते हैं, पुताई भी करते हैं। एक बार लीप दिया उसको गोबर से तो मियाँ लोग जो है उसको खोद डाला।
अच्छा, तो मियाँ लोगों का यहाँ क्या है?
हाँ, वो वो भी आते हैं, पूजा करते हैं, अपना प्रसाद चढ़ाते हैं, चद्दर चढ़ाते हैं।
मौजे बाबा को।
हाँ, और हम ही लोग जाते हैं मोजे बाबा के यहाँ।
हम्म।
भाई मोजे बाबा के नाम से ही प्रसिद्ध है पुराने ज़माने से।
अच्छा, ये जो मज़ार बनी हुई है ये कितना साल पहले बनी है?
यो तो ये तो अब दो साल तीन पहले ये लोग बना दी नहीं।
अच्छा, उसके पहले नहीं था इनका कुछ यहाँ।
हाँ ना, कुछ नहीं था।
तो अभी अब मंदिर में अगर गोबर से लीपते हैं तो ये लोग ऐतराज़ करने लगे हैं।
इतराज़ करते हैं, हम हम लोग पुताई करते हैं, जैसे सफ़ेद कर दिया तो ये लोग इतराज़ कर देते हैं, तो ये अपना हरा पोत देते हैं। हम गोबर के लिपाई करते हैं, सफाई करते हैं, तो ये खोद डालते हैं।
मौजे खां बाबा नहीं है ये, ये हम मौजे बाबा के नाम से इनको जानते हैं और बुज़ुर्गों से भी यही सुनते चले आए हैं कि मौजे बाबा हैं और ये हमें कोई जानकारी नहीं कि कितने ये पुराने हैं। ये यहाँ किसी भी गांव के व्यक्ति को लमसम जानकारी नहीं है कि कितने पुराने हैं ये।
हम्म।
किसी ने इनको बनवाया नहीं हमारे गांव के लोगों ने।
पहले प्राचीन बना हुआ है।
हाँ, प्राचीन है ये।
ये पुल हम दिखा रहे हैं, ये जो बना है इसी में एक घंटा टंगा था।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये जो है इसमें एक घंटा मेरा छोटा भाई ने टांगा था।
हम्म। यहाँ यहाँ मौजे बाबा की मूर्ति थी?
हाँ, यहाँ मूर्ति थी, मूर्ति उठा के तो उन लोगों ने फेंक दी, ये मुसलमानों ने।
किन लोगों ने? अच्छा, मूर्ति।
जब हाँ हाँ मूर्ति उठा के फेंक दी, उनका स्थान। और ये मूर्ति थी यहाँ पे छोटी सी, उन लोगों की मूर्ति बहुत पुराने देवता थे, तो वो समझ में नहीं आ रहे थे कि कौन देवता थे, लेकिन मौजे बाबा के नाम से पुकारे जा रहे थे।
हाँ। हम्म।
तो मूर्ति तो मूर्ति तो पता ही नहीं चली कहाँ गई, घंटा तक नहीं पता चले। उसमें एक घंटा टंगा था, वो भी नहीं पता चला कहाँ गया घंटा वो। ये पूरी साफ सफाई पूरा यहाँ लेवलिंग कराया था हम लोगों ने, जेसीबी मंगा के लेवलिंग कराया था, पूरा पूरा ओके बिल्कुल हो गया था।
हम्म।
लेकिन इन लोगों ने अपना कब्जा जमा लिया है और जब से ये लोग हल्ला मचाते हैं मेरा है मेरा है, अब ये लोग मस्जिद बनाने की कोशिश कर रहे हैं, तब हम लोगों को समझ में आ रहा कि आज मस्जिद बना लेंगे, कल हमारा खेत भी है हथिया लेंगे।
ये जो मज़ार बनी है, पहले तो हमें ये बताओ ये मंदिर है कि मस्जिद है?
ये इसका कोई बुजुर्ग लोग आज तक नहीं बता पाओ। ये बताओ जाते कोई देवता बना हो को कुछ भाई मौजे बाबा के नाम से प्रसिद्ध है, मौजे बाबा।
हम्म। मौजे बाबा के नाम से। आप जो है बचपन से मौजे बाबा सुन रहे हैं उनको।
और हाँ, और हिंदू भी पूजा करते हैं दिवाली का, चाहते थे पूछ लो
हम्म।
डेलिया दीपावली में डेलिया लिया सबको जलावन डेलिया जलावन आवत है
बैलिया जगह।
अच्छा, ये जो मज़ार बनी है यहाँ।
दीपावली में।
अच्छा, ये मज़ार अब बनी है, एक बुढ़ा आकर के दो महीना बेवों का गुजर गया वो वो आकर के जाने का इनके रमजानी का
हम्म। हम्म।
हाँ, वो तिकड़म झिकड़म यहीं कर रहा है।
कोई तो वो ये सब बना हुआ है। और वो भी बुढ़ा चलोगा, यहाँ कोई नहीं है और ना इसका कोई पूजने वाला है।
गोबर से जो यहाँ लीपा गया था, लड़के यहाँ से जो यहाँ गांव के तकिया, ये मतलब तकिया के नहीं, अपने हमारे हिंदू
हाँ
हम्म।
हिंदू भाई को बच्चे यहाँ आए, वो यहाँ लीपा कि मतलब सुरक्षा हो जाए, अच्छा हो जाए, यहाँ बैठने उठने के लिए अच्छा हो जाए, जो लोग आता है दर्शन करने के लिए
हाँ, गोबर से लीपे, ये लोग खोद डालते हैं। हाँ
हम्म।
तो उसे कुछ ए, मतलब अच्छा लगे।
हम्म,
तो मुसलमानों के कुछ लड़के आए तो उसको सब किलवा से खोद के फेंक दिया।
खोद के पानी डाल डाल के खत्म कर देते।
ये किया उस उन्होंने, ये ये प्रक्रिया।
पहले इसमें ओम भी लिखा हुआ था, हैं?
हाँ, वो तो घंटे घंटे सब बंधे थे।
घंटे भी चढ़े थे, सब सब खत्म कर दिया।
सबको था। हाँ।
सर इन लोगों ने बना दी हमारी ना जानकारी में। अब सवाल चूँकि है लड़ाई भिड़ाई से कोई तो मामला हल नहीं होगा, कानूनी पेंच है, तो सर अगर कानूनी पेंच सुलझ जाए तो ज़्यादा अच्छा सौहार्द बना रहेगा।
हम्म।
हिंदू ने ना कोई निर्माण नहीं किया है तो मुसलमान को भी नहीं करना चाहिए। पूजो, पूजा स्थल है तो हिंदू मुसलमान आया तो ईश्वर के घर से है सब, लेकिन ये अपना हैसियत दिखाते हैं।
हम्म। सब सफ़ेद पुता तो उसको सब हरा कर दिया उन्होंने, घंटा मूर्तियाँ सब गायब कर दी।
हाँ सब, हाँ वही तो बताया कि सब उल्टा सीधा करते हैं, विरोध में, हिंदू के विरोध में काम करते हैं।
ये मंदिर जो है मौजे बाबा का, इसके साफ सफाई आप ही करते हैं?
जी जी, हम ही करते हैं।
आप ही करते हैं।
पहले तो बहुत मतलब जंगल था, कुर्सी घास खड़ी थी, तो शुरुआत में मतलब कोई मतलब पूजा वूजा तो सब करते थे।
हम्म। हम्म।
दीपावली को मतलब ज़्यादा मनाया जाता है।
जब आपने पुताई की थी उस समय हम यहाँ आए थे तो वो लिखा हुआ था सात सौ छियासी ओम, ये किसने लिखा था?
हाँ, उसमें उसमें सिस्टम ये था कि कुछ हिंदू भी थे, कुछ मुसलमान भी साथी हमारे थे, तो दोनों लोग मतलब मिल के ये कार्य किया था।
हम्म।
तो हाँ, सफाई और पुताई मतलब साथ में की थी।
सफाई जो की थी।
तो एक तरफ हमने ओम बना दिया था, एक एक तरफ सात सौ छियासी बना दिया था, जिससे मतलब हमारे लोगों में कुछ मतलब विवाद ना हो, भाईचारा बना रहा है।
हम्म। हम्म।
लेकिन अब सिस्टम ये हो गया कि अब वो पूरा कब्जा करना चाहते हैं, सिस्टम ये बना रहे हैं। गोबर से जैसे लीप दिया गया तो वो बोलते हैं हमारे मतलब उसमें हराम है, गोबर से नहीं लीपा जाता है।
हराम है।
हम तो कहते हैं मतलब जो पहले मान लो ए, सीमेंट वगैरह ये सब नहीं था, तब तो आदमी गोबर से मंदिर और मस्जिद लीपते थे।
हम्म।
और
नहीं तो जब अगर मंदिर है, देव स्थान है, मौजे बाबा का स्थान है, ये हिंदुओं की भूमि है, तो वो उनको गोबर से या उससे उनको क्या ऐतराज़ है?
बात ये है कि इसमें वो भी लोग अपना आते हैं और हम हम भी लोग आते हैं।
अच्छा, वो पूजा करने आते हैं तो कब्जा कर लेंगे क्या?
हाँ, वही तो गलत है, मतलब पूजा करो और कब्जा मत करो, यही तो गलत।
अच्छा, मजा बाबा मौजे बाबा को भी मौजे खां नाम रख दिया इन्होंने।
हाँ, जैसे पहले मौजे बाबा सब कहते थे मौजे बाबा, अब उसमें खां जोड़ दिया, मौजे खां बाबा कर दिया।
जो आपके मित्र थे मुसलमान, जिन्होंने साफ सफाई में आपका सहयोग किया था, उस समय उनका दावा नहीं था कि ये मज़ार है या, या वो है? उस समय तो उनको मालूम था मंदिर है,
नहीं, जैसे दोनों लोग अपना मानते थे, जैसे मुसलमान भी मानते थे, हम लोग भी मानते थे, दोनों लोग पूजते हैं अपने अपने।
पूजते थे ना वो, मज़ार वगैरह तो नहीं थी, हरा रंग नहीं पुता हुआ था।
हाँ, अपने अपने। हाँ, मजा मज़ार वगैरह नहीं थी, अपने अपने। हाँ, हरा रंग भी नहीं पता, अपने अपने समय पर सब लोग अपना अपना कार्य करते थे। जैसे बेपर शुक्रवार अपना वो लोग आ जाते थे, प्रसाद वगैरह चढ़ाते थे, और हम लोग अपना इतवार बेपे हम भी हम लोग भी चढ़ाते थे।
हम्म हम्म।
लेकिन उस समय ये सब नहीं था कि हरे से पोत दो ली और मतलब गोबर से, और पहले अच्छी तरह हमारी हम ही लोग मतलब उसे ट्रीटमेंट करते हैं, ज़्यादातर हम ही उसमें इन्वॉल्व थे।
गोबर से ना पूत, गोबर से ना पोत दो। जब मज़ार बना रहे थे तब आप लोगों ने एतराज़ नहीं किया था, भाईचारा आप लोगों को दिख रहा था कि भाई हैं हमारे, वो भी पूछते हैं, अच्छी बात है। अब आप सरकार का मुंह देख रहे हैं।
वो तो बात सही है, वो तो बात सही है। उस समय मतलब जब
भाईचारे में कब तक चारा बनते रहेंगे?
नहीं, ये होता है कि चलो सब लोग साथ में हैं, लेकिन जब बीच में गलत करने लगते हैं तब ये लगता है कि ये गलत है। मतलब अभी सब लोग साथ में थे, कोई दिक्कत नहीं थी, अब वो चाह रहे हैं कि हम अकेले सब कुछ करें, तो ये चीज़ गलत है।
हम्म
मतलब यह साथ में हो तो फिर साथ ही में सब लोग सबको लोग सहयोग से करो और उससे मतलब अपना नाम ना दो कि अपना कलर हरा कलर पोत दो, उसमें खा खा जोड़ दो, ये चीज़ें गलत होती हैं।
हम्म। क्या विचार है मतलब आगे का कि इसको छोड़ देंगे, दे देंगे उनको, क्योंकि अब वापस लेने के लिए तो झगड़ा करना पड़ेगा, झगड़ा करना नहीं चाहता हिंदू।
नहीं दे देंगे तो नहीं, ऐसे कैसे ऐसे देंगे नहीं, लेकिन ये है कि जब सहयोग होगा सब लोगों का, हिंदू भाई लोगों का, तब तो मान लो वो अपना है ही है।
भाईचारे का भूत कुछ उतरा है कि अभी भी है?
भाईचारे का तो भूत मतलब उतर गया, अब कोई दिक्कत नहीं इसमें।
आ, आगे क्या विचार है आप लोगों का, कैसे लड़ेंगे इनसे?
यही कार्रवाई की जाएगी प्रशासन को कि प्रशासन हमारी मदद करे।
अब विचार तो ये है कि हम लोग ऐसे ही लड़ेंगे कि प्रशासन या मीडिया कोई हमारी मदद करे तो ये हिंदू धर्म है तो हिंदू धर्म ही रहना चाहिए और उसका कलर चेंज करना है, हिंदू धर्म में उसको रखा जाए
हाँ मदद करे। हाँ मदद करे। हम उसमें कलर का चेंज करना है, बना रहेगा बस कलर चेंज, बस भगवान झंडा लहरा दो वहाँ पे बस।
या और भी जांच कर ली जाए आसपास कि नहीं वो हिंदू धर्म में पहले से है कि आज बदलाव क्यों हो रहा है इसका,
भाई लोगों से पूछ लो, बुजुर्ग
जब
ये तो जान।
खड़े भैया खड़े हैं, भैया से पूछ लो
मज़ारें बनती हैं तो जब मज़ारें बनती हैं तो हिंदू सोता क्यों रहता है उस समय? क्यों उनको भाईचारा लगता है कि अरे चलो ठीक है भाई हैं अपने?
अब उसमें ये इसलिए हिंदू धर्म सो गया कि उसने ये कहा कि हम अपाहिज हो गए, लंगड़े हो गए, हमने देवस्थान है, हम भी कुछ मान प्राप्त करना चाहते हैं, इसलिए उसने अपने बनवाया उसके। अब वो बदलना चाहता है बिल्कुल कि अब हम ही सब लोग इस पे काबिज हो जाए, हिंदू धर्म खत्म ही कर कर दें, तब हम लोग ध्यान।
भाई, वो मजार नहीं, अब भी बना रहे, कोई दिक्कत नहीं, वो भी अब भी बना रहेगा।
गांव का मुसलमान तो माना जाता है बहुत सीधा होता है, धार्मिक कम होता है, लेकिन जो LandJihad है, जो हिंदुओं की ज़मीन देवभूमि कब्जा करने की जो प्रक्रिया है, वो सब जगह पूरे देश में एक जैसी है, चाहे वो गांव हो चाहे शहर हो।
शहर वो लोग दिमाग लगाते हैं, दिमाग इस तरह लगाते हैं। वो लोग जान जाते हैं कि इस जगह पे ऐसा है कि अपना फैलावा फैलाते रहो, जिससे आगे चल के अपना कब्जा हो जाएगा। यहाँ क्या दसियों जगह है, हम शेरपुर तरौंदा में बताएं, शेरपुर में बताएं, हर जगह की मुसलमान क्या करता है, तुम रोड किनारे गुमटी रखने का अधिकार नहीं है, रोड किनारे देख लीजिए टट्टर लगा कर दुकान चलवा रहे हो, गांव समाज की जगह है, वहाँ पे तुम घेर के जानवर बांध रहे हो, क्यों ऐसा कर रहे हो? ये लोग इस तरह दिमाग लगाते हैं, हिंदू इतना नहीं लगाता। हिंदू क्योंकि अपने ऐसे फुर्सत नहीं, ये लोग कब्जा करते हैं जहाँ हुआ।
आगे का क्या है इरादा, मतलब क्या करना है, छोड़ देना है?
अब छोड़ना तो नहीं है, जब ज़्यादा मतलब करेंगे तब तो मतलब एक्शन लिया ही जाएगा। अभी तो मतलब थोड़ा।
ये हमारे साथ सुनील जी थे गांव के, इन्होंने ही मंदिर की साफ़ सफाई की थी मुसलमान दोस्तों के साथ मिलकर, और मुसलमान दोस्तों को खुश करने के लिए सात सौ छियासी लिख दिया था। आज हालात ये हैं कि इनका भाईचारे का भूत उतर चुका है, मंदिर को पूरा हरा कर दिया गया है और गोबर से लीपते हैं तो मुसलमान ऐतराज़ करने आ जाते हैं कि ये हमारे धर्म में हराम है।